डिवाईन मैस्पूलाइन की एक स्पेशल झी मुझे बडिट हूई है देखो यह चैनल जो है कुछ ज्यादा ही डिवाईन मैस्पूलाइन की ठीज इस चैनल को स्टार्टिंग में ही मतलब जब उसके 500 सब्सक्राइबर ही थे तब उसको बदनाम कर दिया गया जिसकी वज़े से इसके सब्सक्राइबर रोग दिये गए शायद आज 1 सब्सक्राइबर हो चुक Secret सब्सक्राइबर हो तो यह जब के जब ने अड़ गपाती हुँ इससे मेरे और सामने वाले की दोनों की ग्रोथ होती है तो इसी लिए मैं जो हूं current energies डालती हूं मतलब आपने मुझे मजबूर कर दिया है कि मैं current energy डाला पर हूं तो डिदान masculine की स्थिती थोड़ी मतलब कैसी हो गई है मैं बतावती हूं कि runner feminine को देखके runner feminine को देखके उनका आत्मविश्वाल डगमगा गया है तो एक helpless जैसे उनकी मतलब दयानी जैसे condition हो गई है चहरे का सब नूर खतम हो गया है अब helpless जैसे feel हो रहा है शायद तबियत खराब हो सकती है कुछ भी मतलब अचानक से बुड़ा पा रहा है सफील हो सकता है और यह जो उनकी energy है यह डिवान feminine पर भी mirror कर रही हो कि मतलब जब वह आपको प्यार सेंड करते हैं love सेंड करते हो तो आप भी चमकने लगते हो जब उधर कुछ गड़बड होने लगती है तो इधर भी थोड़ा कुछ होने लगता है तो यह है न जी तो प्रे कीजिए अपने के लिए बड़ा बुरा लगता है सम्टाइम्स मुझे कि टुन फ्लेम्स को बहुत एक गंदी नजर से देखा जाता है उनके बारे में सोचा जाता है या मैं खुद भी होती अगर मेरी आवेकनिंग ना होती और मुझे टुन फ्लेम्स के बारे में ऐसा कुछ पता चलता तो शायद मैं कभी भी उसके साथ नियाए नहीं कर पाते मैं जरूर उसको एक्स्ट्रामारिटल अफेर या गंदगी की तरह देखती तो मैं दूसरों को भी दोश नहीं दे सकती कि भई वो ऐसा सोचते हैं लोग तो क्यूंकि मैं बहुत ही यहाँ पर सचाई को बस सामने लाती हूं बाकी मैं कुछ नहीं करते हैं अगर कोई है ऐसा तो इतनी दूर मतलब इतना जीवन बीतने के बाद क्यों मिलता है वो भी ऐसी कंडिशन में जहां पर मतलब कोई मतलब यह ही नहीं कि आप इतने कनेक्टेड हो कि दूसरा कोई और इश्वर के बाद अगर आपके नियर है तो आपका ट्विन ही है इतने आप जो है सोल लेवल पर कनेक्टेड हो बट थ्रीडी में आप उसको कुछ भी नहीं बोल सकते कुछ रिष्टा नहीं रख सकते बोल नहीं सकते या खुद भी आपको शरम आई गया अगर आप हो सकता है आपके ट्विन जो हो कहीं दूर के कि यह कुछ भी ऐसा तो आप कैसे मैनिफेस्ट करोगे कैसे बोलोगे कि भई आप मेरे टुन फ्लेम हो तो इस बाए में मुझे बहुत ही बुरा लगता है सम्टाइम्स कि अगर ऐसा कुछ है तो भगवान को इतना कच्रा करके इतना कच्रा करके देने की जरुद क्या थी पैतिस साल बात मुझे पता चला तो ना भी पता चलता तो ऐसा क्या फरक पड़ जाता जीवन तो पूरा चला गया है अगर मुझे ना भी पता चलता तो क्या फरक पड़ जाता बताना था थो थोड़ा जल्दी तो बताना था नहीं तो बताना ही नहीं था ऐसा भी क्या फर झाल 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 झाल